Hello, good morning, welcome to the coaching Abhishek coaching services YouTube channel. और आइए हम लोग देखते हैं इस वीडियो में I T I सरकारी से करना चाहिए फिर प्राइवेट से करना चाहिए, दोनों की खास बातें क्या है, पॉजिटिव बातें, निगेटिव बातें, स्टूडेंट के लिए कौन सा बेटर होगा, कहाँ से करना चाहिए, किसको करने के बाद आपका LOCO PILOT हो सकता है या फिर किसी में दिक्कत आती है, वो सारा चीज हम डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। तो इस वीडियो को पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब मत करिएगा, और अगर आप LOCO PILOT बनना चाहते हैं तब इसको सब्सक्राइब करके अच्छी तरह से रख लीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी करवा लीजिए जो I T I कर रहा हो, जो LOCO PILOT बनना चाहता हो, क्योंकि ये चैनल स्पेशली वैसे स्टूडेंट के लिए ही है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और हम लोग डिस्कस करते हैं कुछ और बातों को सरकारी से या फिर प्राइवेट से। तो सबसे पहले जो बहुत बड़ा जो दिक्कत है वो है इसका फी को लेकर के। सरकारी से अगर आप लोग I T I करते हैं तो सरकारी से I T I करने पर आपका जो फी है सरकारी कॉलेज में आता है वो ज्यादा नहीं होता, बहुत थोड़ा बहुत होता है, हजार दो हजार ही होता है, ज्यादा कुछ होता नहीं सरकारी से I T I करने पे। लेकिन अगर आप लोग प्राइवेट से I T I करते हैं तो आपको एक फीस लगता है। मैं आपको बता दूं कितना फी लगेगा ताकि आपको कॉलेज का चक्कर नहीं लगाना पड़े। I T I के दो साल के कोर्स के लिए आपको लेता है लगभग में वो चालीस हजार रुपए, यानी कि आपका जो फी होगा वो होगा आपका चालीस हजार रुपए दो साल का फी है। और ये चालीस हजार रुपए एक साथ में नहीं लेता, वो किस्त वाइज मिलता है। दो साल का अगर आप लोग कोर्स करते हैं तो आपका पहला किस्त मतलब दस हजार रुपए, या फिर कॉलेज अपने अनुसार लेता है, लेकिन नॉर्मली जो होता है आपका दस हजार रुपए जमा करवाइए, पहला सेमेस्टर का फॉर्म भरिए, एग्जाम दीजिए, फिर दूसरा सेमेस्टर जस्ट पहले ले लेगा, तीसरा सेमेस्टर जस्ट पहले लेगा, चौथा सेमेस्टर जस्ट पहले लेगा, इस तरह से वो पैसा लेता है। लेकिन आपको जो खर्चा लगेगा वो दो साल में लगभग पचास हजार वो टच कर जाएगा, पचास से ऊपर नहीं जाएगा। वैसे आपकी मर्जी, आप जितना खर्चा करना चाहे होटल्स में वगैरह जो भी। ओके, सरकारी से लेकिन आपका खर्चा बहुत पांच से दस हजार के अंदर में आपका मेंटेनेंस में ही हो जाएगा। और और सरकारी में भी और प्राइवेट में भी दोनों जगह पे आप लोग फॉर्म डाल सकते हैं किस चीज का, यानी कि स्कॉलरशिप के लिए। अगर आप लोग का सिलेक्शन स्कॉलरशिप के लिए हो जाती है तो आपको स्कॉलरशिप के रूप में सरकार से आपको तीस से पैंतीस हजार रुपए आपको मिल जाएंगे, तो आपका ये खर्चा मेकअप हो जाएगा। और आप इसमें मिल गया सरकारी में तो आपको तो फायदा ही फायदा है। चलिए दूसरा जो अंतर है ये कि मतलब कि सरकारी से तो सब लोग करना चाहते हैं, चलो हम सरकारी से ही करना चाहते हैं, लेकिन है कि उसमें एडमिशन का थोड़ा सा लफड़ा है। तो सरकारी में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपको एक एंट्रेंस एग्जाम से गुजरना पड़ेगा, एंट्रेंस एग्जाम आपको देना पड़ेगा। या फिर इसका दूसरा तरीका क्या है कि या फिर आपके मार्क्स के आधार पे, आपके मार्क्स यानी कि टेंथ में, क्लास टेंथ में आपके मार्क्स के आधार पे उसका भर्ती लेता है। यानी कि बहुत सारे ऐसे स्टेट होते हैं जो कि I T I में एडमिशन के लिए एग्जाम कंडक्ट करवाते हैं, एग्जाम आयोजित करवाते हैं और एग्जाम के थ्रू एडमिशन लेते हैं सरकारी I T I में, जैसे कि हम लोग के बिहार में ऐसा सिस्टम होता है, और दूसरे प्रदेशों में क्या सिस्टम है, कहीं कहीं पे और एग्जाम का सिस्टम है, और जहाँ पे एग्जाम का सिस्टम नहीं वहां पे क्या है, मार्कशीट का सिस्टम है, यानी कि मार्क्स का, आपके मैट्रिक के आधार पे, मार्क्स के आधार पे आपको रैंकिंग मिलती है, सिलेक्शन मिलती है। और हाँ, इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा, हम आपको बताएंगे बेस्ट I T I का ट्रेड कौन सा रहेगा, वो भी हम बताएंगे इस वीडियो में, पूरा देख लीजिएगा। देखिए ये रहा आपका इस तरह से। अब क्या होता है कि एग्जाम दिए, हमारी रैंकिंग अच्छी नहीं आई तो हमको अच्छा I T I का ट्रेड मिलेगा नहीं, और आपको अच्छा I T I trade नहीं मिलेगा तो आपको I T I करने के ज्यादा कुछ फायदा होगा नहीं, आपका टाइम बर्बाद हो जाएगा। तो अगर आपको सरकारी से एडमिशन लेना चाहते हैं, एग्जाम दिए और आपको सिलेक्शन भी हो गया लेकिन आपको अच्छा ट्रेड नहीं मिला, तो आपको नहीं करके आपको प्राइवेट के लिए जाना चाहिए। दो साल में चालीस से पचास हजार रुपए खर्च करना कर सकते हैं, किसी के माता पिता अफोर्ड कर सकते हैं तो कर लीजिए, नहीं तो फिर चालीस से पचास हजार रुपए खुद से भी कमाया जा सकता है। मैंने एक ऐसे स्टूडेंट को मैंने देखा, उसका नाम है संतोष कुमार, और वो भुसावल में अभी ग्रुप डी की नौकरी कर रहा है। वो सिर्फ और सिर्फ ट्यूशन पढ़ा करके दिन में आठ घंटे जाकर के ट्यूशन पढ़ाता था, आठ जगह पे, आठ आठ दरवाजे पे जाकर ट्यूशन पढ़ा करके वो स्टूडेंट जो है वो I T I किया था, प्राइवेट से किया था, सरकारी से नहीं किया था, प्राइवेट से किया था। और आज वो मतलब ग्रुप डी में नौकरी करता है, आगे भी तैयारी करता है। तो आप समझ सकते हैं, आप दो साल में आप ट्यूशन वगैरह पढ़ा के भी आप कर सकते हैं, तो लेकिन आपको अच्छा I T I trade चाहिए बिल्कुल। तो ये रहा आपका अंतर। तीसरा अंतर क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि प्राइवेट कॉलेज जो है जिसका मान्यता कभी कभी रद्द हो जाता है, या फिर फर्जी प्राइवेट कॉलेज चलते हैं जो सिर्फ और सिर्फ आपसे पैसा लेते हैं, आपको एग्जाम के लिए बुलाते हैं, तो वैसे कॉलेज का कभी कभी मान्यता खत्म हो जाती है, या फिर बहुत सारे ऐसे कॉलेज होते हैं की मान्यता पहले से खत्म है फिर भी वो एडमिशन लेके स्टूडेंट से पैसा ले लेते हैं। तो ये थोड़ा सा रिस्क रहता है प्राइवेट I T I में, लेकिन सरकारी में वो रिस्क बिल्कुल भी नहीं रहती। उसके बाद जो चौथा जो फायदा होता है कि सरकारी में प्राइवेट कंपनियां बहुत कम आती, ना के बराबर आती है या फिर आती ही नहीं है। तो लेकिन प्राइवेट में क्या होता है कि प्राइवेट में सरकारी कम सॉरी प्राइवेट कंपनियां आती है, स्टूडेंट को डायरेक्ट वहीं से ले जाती है अपने कंपनी में काम करने के लिए। ये बहुत बड़ा फायदा होता है आज के बेरोजगारी युग में। उसके बाद क्या होता है कि सरकारी कॉलेज में क्या होता है, पढ़ाई सिस्टम उतनी अच्छी नहीं होती जितने की प्राइवेट में पढ़ता है। प्राइवेट में इंजीनियरिंग के स्टूडेंट जाके पढ़ाते हैं या फिर डिप्लोमा पास स्टूडेंट पढ़ाते हैं, और लेकिन सरकारी का तो सिस्टम ही आपको पता है। लेकिन ऐसा नहीं कि सभी प्रदेश में ऐसा नहीं है, बहुत सारे ऐसे प्रदेश है जहाँ पे जहाँ के लोग जागरूक है, जहाँ की सरकारें जागरूक है, वो उसको पता है कि I T I course के में टीचर को पढ़ाना चाहिए, तो वहाँ का जो सिस्टम है वो सरकारी से मतलब प्राइवेट से भी बेहतर है। जैसे गुजरात है, महाराष्ट्र है, राजस्थान है, इन सब जगहों पे। और मैं सभी स्टेट का नाम नहीं ले सकता क्योंकि अगर किसी को बुरा लगे तो I am sorry, लेकिन रियलिटी को अपनाना चाहिए। मैं तो सीधे बोलता हूँ बिहार सबसे भ्रष्ट स्टेट है, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। ओके, चलिए एक मजाक था। हमारा बिहार पढ़ने में भी बहुत आगे है, सब कुछ में आगे है।
अब मैं क्या बोलूँ, देखिए सरकारी I T I और private I T I के बारे में समझ गए। और एक बात मैं बताना चाहता हूँ इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, वैसे हमको ये बात बताना नहीं चाहिए लेकिन फिर भी मैं बता रहा हूँ। सरकारी में क्या होता है कि आपको एग्जाम की तैयारी खुद से करनी पड़ती है, खुद से जाकर के एग्जाम देना पड़ता है, और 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 इसमें थोड़ा सा आपको सर्टिफिकेट में जो मार्क्स है वो थोड़े से कम मिलते हैं सरकारी में। लेकिन अगर आप प्राइवेट में करते हैं तो क्या होता है, कॉलेज वाले जो होते हैं आपके मार्क्स को साइड से बढ़वाते हैं या फिर आपके एग्जाम में थोड़ी सी वो हेल्प करते हैं। और अगर आप कॉलेज नहीं भी जा रहे हैं तब भी आपके अटेंडेंस बना देते हैं और आपको अच्छा नंबर दिलवाते हैं। क्यों? अपने कॉलेज का नाम करने के लिए, और ताकि उसका प्राइवेट में सिलेक्शन हो सके और वो दूसरे स्टूडेंट को दिखा सके देखो हमारे यहाँ से इतने सारे सिलेक्शन हुए हैं। तो यही अंतर सरकारी और प्राइवेट से। अब अगला जो वीडियो बनेगा वो बनेगा आपका एन सी बी टी और एस सी बी टी से, दोनों में क्या अंतर है, दोनों का फुल फॉर्म क्या होता है, इस बारे में वीडियो बनेगा अगला। और अगला वीडियो आप लोग बिल्कुल जल्दी चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। I hope कि आपको समझ में आ गई होगी सरकारी और प्राइवेट के बारे में। और आप दोनों से किसी से भी आप I T I कर लीजिए, ये बहुत बड़ा सवाल हम छोड़ दिए थे, दोनों में से किसी से भी आप I T I कर लीजिए तो आप LOCO PILOT बिल्कुल बन सकते हैं, कोई भी आपको नहीं रोक सकता, कहीं पे भी किसी भी स्टेज में नहीं रोक सकता है। और हाँ, आप लोग ध्यान रहे, प्राइवेट से अगर आप I T I कर रहे हैं तो दो चार लड़कों के ग्रुप में आप लोग I T I करें, या फिर उससे पहले जो स्टूडेंट I T I किए उससे थोड़ा पता कर ले कि कैसा कॉलेज है, यहाँ का क्या सिस्टम है, ऐसा तो नहीं कि हाँ। और हाँ, उस I T I का जो लिस्टिंग है आप वो ऑनलाइन जरूर चेक कर ले। और ये बात I T I में एडमिशन लेने से जस्ट पहले उस कॉलेज वाले को बोलिए दिखाने को, ऑनलाइन में आपका कहाँ पर लिस्टिंग है, पिछला रिजल्ट में आपका क्या परफॉर्मेंस रहा, ये सब चीजें जरूर देखिए। ऐसा नहीं कि आप मन के कहीं भी प्राइवेट में एडमिशन ना ही ले सकते थे, नहीं लीजिए। और हाँ, हम आपको बता दें कि दोनों में से अगर आप I T I करने जाते हैं तो आपके लिए सबसे बेस्ट ट्रेड कौन सा हुआ, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, देख लीजिए। वैसे मैं बोल ही देता हूँ, इलेक्ट्रीशियन जो ट्रेड है वो सबसे ज्यादा बेस्ट है, फीटर नंबर टू है, नंबर थ्री डीजल मैकेनिक हम बोल सकते हैं, एक साल वाली कोर्स है, लेकिन जो स्टूडेंट का एज जो है, उम्र जो है पच्चीस साल पार हो चुका है, वही आप डीजल मैकेनिक करिए, नहीं तो आप बाईस साल तेईस साल से अंदर है तो आप दो साल वाली I T I course करिए। इसके अलावा आपको I T I जो ट्रेड है जो बेस्ट है, electronic mechanic, electronic radio T V, refrigeration and system, और भी आपको I T I के जो सोलह ट्रेड है जिससे आप LOCO PILOT बन सकते हैं, इसका डिटेल्स मैंने अपने किताब में लिखा है become LOCO PILOT में, आप उस किताब को जाके पढ़िए, आपको पता चल जाएगी LOCO PILOT के बारे में ए टू जेड बातें, LOCO PILOT क्या करता है, क्या नहीं करता, कैसे बना नहीं बना, ट्रेनिंग में क्या होता है, प्रमोशन में क्या होता है, वो सब चीजें। वैसे ये सब का पर्टिकुलर वीडियो आपको मिलेगा यूट्यूब पे भी, इस चैनल पे। तो यही बात। अब लास्ट में अगर आप लोग I T I कर रहे हैं कर रहे हैं कर भी लिए हैं और LOCO PILOT वैकेंसी का वेट कर रहे हैं, आपकी तैयारी अच्छी नहीं है, तो आप LOCO PILOT कैसे बनेंगे? उसमें तीन एग्जाम होते हैं और तीनों एग्जाम बहुत ही ज्यादा टफ होते हैं। तीनों एग्जाम में आपको तैयारी चाहे जो भी हो, आपको गाइडेंस देने वाला एक होना चाहिए।
और मैं आपको गाइडेंस दे रहा हूँ, हमारा MASTER NOTES आप लेकर के पढ़िए। LOCO PILOT EXAM का नब्बे परसेंट क्वेश्चन उसी MASTER NOTES में से आते हैं। और आप लोग को कोई भी टॉपिक सीखने के लिए, सभी MASTER NOTES को कवर करने के लिए SMART VIDEO COACHING है। आप उस smart video coaching mobile application को लीजिए और फिर आप अपनी तैयारी को कर सकते हैं। इसको लेने के लिए आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करिए या फिर हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है eight four zero six eight nine one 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 six. Student life में जिंदगी के किसी भी मोड़ पे आपको कोई भी दिक्कत हो तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट करिए। एक स्टूडेंट है, मतलब बात दो तीन साल पुरानी है, हमारे यहाँ से गुजर रहा था, हमारे पास में बरौनी स्टेशन, और उसको पास टिकट नहीं था, उसको टी टी पकड़ लिया था, वो अपने घर फोन नहीं कर सकता था। और हम संजोग से बिहार के समस्तीपुर में ही थे उस टाइम, तो वो स्टूडेंट हमें फोन किया और संजोग उसका अच्छा था, लक अच्छा था कि हम उसका फोन उठा लिए थे। और वो हमारा नंबर पता है कहाँ से लिया, पहले हमारा यूट्यूब को जानता था और जानता था कि वो बिहार के ही हैं और हम बिहार में। वो स्टूडेंट था, मतलब झारखंड का था, वो कहीं जा रहा था, उसको बरौनी में पकड़ लिया था टी टी, उसके पास टिकट नहीं था, वो घर अपने फोन नहीं कर सकता था। वो बोला कि क्योंकि उसके मम्मी पापा जो है टिकट कराने के लिए पैसे दिए थे, लेकिन उसको हमारा नंबर याद भी नहीं था, उसके मोबाइल में भी नहीं था, लेकिन वो किसी और के मोबाइल से लिया, शायद उसका फोन बंद था, तो वो नंबर लिया और ABHISHEK SIR करके सर्च किया यूट्यूब में, तो वहाँ से हमारा नंबर लिया और हमें फ़ोन किया। तो हमारे पास में ही हमने उसको मतलब उसको छुड़वा दिया टी टी से पैसे दे करके। फिर वो स्टूडेंट हमको बाद में पैसा भेजा घर जा करके। तो हमारा नंबर का ये भी एक फायदा है। चलिए ठीक है, कोई भी तरह की दिक्कत हो स्टूडेंट लाइफ में तो आप हमें इस नंबर पर जरूर फोन करिए। और हाँ, फोन करने से पहले आप इस नंबर को अपने फोन में सेव कर लीजिए ABHISHEK SIR या फिर ABHISHEK SIR यूट्यूब के नाम से, ताकि हम आपको बाद में जब कॉल बैक करें तब आपको पता रहे कि कौन हमें कॉल कर रहा है। चलिए, thank you so much इस वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए। आप लोग हमारे वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक करते हैं, इसी तरह से आप लोग लाइक बढ़ाते रहिए। जितना ज़्यादा आप लोग लाइक करिएगा उतना ही ज़्यादा हमें मोटिवेशन मिलेगी, उतना ही ज़्यादा हम आप लोगों के लिए वीडियो बनाते रहें। और हाँ, अगर आपको हमारे वीडियो में कोई चीज़ की कमी लग रहा है तो आप हमें जरूर कमेंट करके बताइए, ताकि हम आपको अच्छे वीडियो बना सके। सबसे पहला कमी आप ये लिखिएगा, सर आपकी आवाज़ बहुत कमज़ोर आ रही है, क्या करो, हमारा फ़ोन में ये जो माइक है वो थोड़ा सा कमज़ोर सिस्टम ले रहा है, अभी हम दूसरा फ़ोन नहीं ले रहे। मेरा डी एस एल आर भी बिल्कुल ख़राब है और उसको हम दिए हैं सर्विस सेंटर में। जब तक डी एस एल आर नहीं आ जाती है, और अभी दिन ये आ गया है कि हम तीन साल पहले मोबाइल से वीडियो बनाना छोड़ दिए थे और अभी फिर से हमको मोबाइल से वीडियो बनाना पड़ रहा है। क्वालिटी ठीक ठाक ही है, चलो ठीक है, कोई बात नहीं, आपको तो बस कंटेंट से मतलब है और हाँ, हमें सिर्फ लाइक से मतलब है।